लास्ट वीडियो में हम लोग दिल्ली सल्तनत का खिलजी वंश कर चुके हैं, ठीक है। उससे पहले हम लोग क्या किए थे, स्लेव डायनेस्टी यानी कि गुलाम वंश, ठीक है। अब है तुग़लक़ वंश का, तो तुग़लक़ वंश देखते हैं। अलाउद्दीन के सेनापतियों में गयासुद्दीन तुग़लक़ का गाजी मलिक तुग़लक़ वंश का प्रथम शासक था। क्या है, अलाउद्दीन के सेनापतियों में गयासुद्दीन तुग़लक़ या गाजी मलिक, गाजी मलिक तुग़लक़ वंश का प्रथम शासक था। ऐसे गयासुद्दीन तुग़लक़ ही याद रखिएगा, ठीक है। गयासुद्दीन तुग़लक़ जो है ये इसके संस्थापक माने जाते हैं। उसने तुग़लक़ वंश की स्थापना की। उसकी माता हिंदू जाट महिला थी तथा पिता एक करौना जनपा जनजाति का तुर्क था। कौन सा जनजाति है? करौना, जो कोरोना आया था वो नहीं, करौना जनजाति का तुर्क था, जो बलबन का दास था। बलबन के दास थे ये गयासुद्दीन तुग़लक़ के पिता। गयासुद्दीन तुग़लक़ ने अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में कई महत्वपूर्ण अभियानों में नेतृत्व किया था। गयासुद्दीन तुग़लक़ जो है ये अलाउद्दीन खिलजी के बहुत सारे अभियानों में बहुत महत्वपूर्ण नेतृत्व किया था। उसे मुल्तान तथा दीपालपुर का गवर्नर नियुक्त किया गया। ये कहाँ के गवर्नर थे? दीपालपुर का गवर्नर और मुल्तान के। इब्न बतूता के अनुसार उनतीस अवसरों उनतीस अवसरों पर उसने मंगोलों को पराजित किया, उन्हें भारत से बाहर खदेड़ा। इसलिए वह गाजी मलिक क्या नाम गाजी मलिक के नाम से प्रसिद्ध हुआ। खुसरो शाह को समाप्त करके उसने दिल्ली के सिंहासन पर अधिकार कर लिया तथा 8 सितंबर 1320 को सुल्तान बना। इसका एक नया एक नाम गाजी बेग तुग़लक़ या गाजी तुग़लक़ भी था। इसी कारण इतिहास में उसके उत्तराधिकारियों को भी तुग़लक़ पुकारा जाने लगा और उसका वंश तुग़लक़ वंश कहलाया। गयासुद्दीन तुग़लक़ के समय में लगान किसानों से पहले ही तरह पैदावार का एक बटा पाँच से लेकर के एक तिहाई भाग वसूल किया जाने लगा। कितना लेने गया? वन फिफ्थ से लेकर के वन थर्ड तक। लेकिन अलाउद्दीन खिलजी तो भाई फिफ्टी परसेंट वन हाफ लेता था, ठीक है, एक बटा दो। आवश्यकता अनुसार आवश्यकता अनुसार अकाल की स्थिति में भूमि कर को माफ़ किया गया। जब अकाल वगैरह पड़ जाता है तो माफ़ कर दिया गया। राजस्व वसूली में सरकारी कर्मचारियों को हिस्सा न देकर मुक्त जागीर जागीरें दी गई। अब यहाँ पे क्या है, मुक्त जागीर को दिया गया। गयासुद्दीन तुग़लक़ के समय में नस्ल एवं बटाई की प्रथा प्रचलन में रही। नस्ल एवं बटाई की प्रथा प्रचलन में रही। अलाउद्दीन के समय की कठोर दंड व्यवस्था समाप्त कर दी गई। अलाउद्दीन तो बहुत कठोर कठोर दंड बनाया था, तो ये जो है तुग़लक़ इसने समाप्त कर दिया। परंतु कर न देने वालों, सरकारी धन की बेईमानी करने वालों और चोरों को कठोर दंड दिए जान दिए गए।
बर्नी के अनुसार तुगलक शाह के न्याय से भेड़िए को भी इस बात का साहस नहीं था, नहीं होता था कि वह किसी भेड़ की ओर देखें। दिल्ली सल्तनत के सभी सुल्तानों में मुहम्मद बिन तुगलक 1325 से तेरह सौ इक्यावन सर्वाधिक विद्वान एवं शिक्षित शासक था। लेकिन आप लोग अगर मोहम्मद बिन तुगलक का कहानी सुने होंगे ना तो बहुत हँसी आएगा, ठीक है। वो बहुत शिक्षित था, बहुत विद्वान था, लेकिन उसका जो काम सब था ना वो उल्टा ही पड़ जाता था, ठीक है। वह खगोल शास्त्र, गणित एवं आयुर्विज्ञान सहित अनेक विद्वानों में, विद्याओं में निपुण था। मोहम्मद बिन तुगलक ने कृषि की उन्नति के लिए एक नए विभाग दीवाने अमीर को ही, दीवाने अमीर को ही किस लिए बनाया गया था? मोहम्मद बिन तुगलक ने बनाया था कृषि के लिए दीवाने को ही की स्थापना की। इस विभाग का मुख्य कार्य कृषकों को प्रत्यक्ष सहायता देकर अधिक भूमि कृषि कार्य के अधीन लाना था। साठ वर्ग मील की भूमि का एक लंबा टुकड़ा इस कार्य के लिए चुना गया। भूमि पर कृषि सुधार किए गए और फसल चक्र के अनुरूप हेर फेर के साथ विभिन्न फसलों की खेती की गई। मोहम्मद बिन तुगलक के प्रयोगों में एक सबसे महत्वपूर्ण था राजधानी दिल्ली से दौलताबाद ले जाना। ये दिल्ली से कहाँ ले गए? दौलताबाद। ये बहुत ही बेकार इनका फैसला निकला, ये देवगिरी ले जाना। इब्न बतूता के अनुसार सुल्तान को दिल्ली के नागरिक असम्मानपूर्ण पत्र लिखते थे, इसलिए उन्हें दंड देने के लिए उसने दौलताबाद को राजधानी बनाने का निर्णय किया। डॉक्टर के ए निजामी के अनुसार, डॉक्टर के ए निजामी के अनुसार सुल्तान कुतुबुद्दीन कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी ने देवगिरी का नाम कुतुबाबाद रखा। देवगिरी का नाम इसने क्या रख दिया? कुतुबाबाद रखा। तथा मुहम्मद तुगलक ने दौलताबाद, मोहम्मद तुगलक ने क्या रख दिया इसका नाम? दौलताबाद। कुतुबुद्दीन मुबारक ने रखा था देवगिरी का नाम कुतुबाबाद और मोहम्मद तुगलक ने दौलताबाद डाल दिया और दौलताबाद ही ये शिफ्ट हो रहा था। देवगिरी को कुव्वत उल इस्लाम भी कहा गया। देवगिरी जो है, देवगिरी जगह का नाम है जिसको दौलताबाद कर दिया गया, इसको कुब्द उल इस्लाम भी कहा गया। मोहम्मद बिन तुगलक ने अपने सिक्कों पर अल सुल्तान जिल्ली अल्लाह, क्या लिखा है अपने सिक्के पे? अल सुल्तान जिल्ली अल्लाह, यानी सुल्तान ईश्वर की छाया है, ईश्वर सुल्तान का समर्थक है, आदि वाक्य अंकित करवाएँ। मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा जारी स्वर्ण सिक्कों को इब्न बतूता द्वारा दीनार की संज्ञा दी गई है। दीनार, ये जो सोना का सिक्का निकलवाया उसका नाम क्या है? दीनार। बर्नी मोहम्मद तुगलक की पाँच मुख्य योजनाओं का विशेष रूप से उल्लेख करता है। पहला, दोआब में कर की वृद्धि, देवगिरी यानी दौलताबाद को राजधानी बनाना, सांकेतिक मुद्रा जारी करना, खुरासान पर आक्रमण, ये खुरासान पे आक्रमण भी ना इसका बहुत <laughs> वो था, खराब निर्णय था। सांकेतिक मुद्रा बनाया, जिससे क्या हुआ कि राज्य में दूसरे लोग भी सांकेतिक मुद्रा बनाने लगा। और कराचिल की ओर अभियान, कराचिल का सब का सब इसका जो पांचों फैसला है ना, ठीक, वो उतना ही बेकार है। इब्न बतूता 1333 से तेरह मोरक्को मूल का अफ्रीकी यात्री था। इब्न बतूता कहाँ का है? अफ्रीका का है। यह मुहम्मद बिन तुग़लक़ के कार्यकाल में भारत आया। मुहम्मद बिन तुग़लक़ ने इसे दिल्ली का काजी दिल्ली का काजी नियुक्त किया। बाद में तेरह सौ बयालीस ईस्वी में उसे सुल्तान का राजदूत बनाकर चीन भेजा गया। इब्न बतूता ने किताब उल रेहला, किताब उल रेहला नामक अपनी पुस्तक में अपनी यात्रा का विवरण प्रस्तुत किया। सल्तनत काल में डाक व्यवस्था का विस्तृत विवरण हमें इब्न बतूता के यात्रा वृत्तांत द्वारा प्राप्त होता है। क्या था उस समय में? डाक व्यवस्था। ये इब्न बतूता इब्न बतूता ना मोरक्को से बहुत बचपन में ही निकल गया था और वो पैदल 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 बहुत वर्षों के बाद भारत पहुंचा। भारत में ये आया तो इसको कुरान वगैरह का इब्न बतूता को बहुत अच्छा ज्ञान था, क्योंकि उसके पिता इब्न बतूता के पिता थे काजी, तो उन, उसने कुरान इसको सिखा रखा था। फिर मोहम्मद बिन तुग़लक़ से मिला, मोहम्मद बिन तुग़लक़ बहुत विद्वान था, फिर इसने इसको सुनाया, ठीक है, तो वो प्रसन्न हुआ, उसको अपने राज्य में रख लिया, इसको दिल्ली का काजी भी बना दिया गया, यानी कि जज, ठीक है। और एक बार ना इब्न बतूता ने न्याय दिया किसी को, तो वो चीज़ क्या है कि मोहम्मद बिन तुग़लक़ भी एक बार न्याय दिया था, सेम ही था, रिपीट था हुआ, और इसने उस इसने ना कुछ और फैसला सुना दिया, ठीक है। तो इस बात पे मोहम्मद बिन तुग़लक़ जो है गुस्सा हो गया और इसको उल्टा सीधा सुनाया। फिर ये यहाँ से परेशान हो गया, फिर ये चीनी गया, चीन गया, और चीन जाने के लिए इसके पास तो पैसा नहीं था, तो इसने रिक्वेस्ट किया था मोहम्मद बिन तुग़लक़ को कि उसको चीन जाना है, तो इसलिए सहायता किया गया था मोहम्मद बिन तुग़लक़ के द्वारा। फिर उसको चीन में मन नहीं लगा तो वो वापस आया भारत, भारत में भी अच्छा नहीं लगा तो वापस चला गया मोरक्को, और मोरक्को गया, लेकिन उसका <laughs> मोरक्को में भी दिल नहीं लगा और पता नहीं क्या हुआ, फिर उनका डेथ हो गया। चलिए तो आगे देखते हैं। इब्न बतूता का यात्रा वृत्तांत द्वारा प्राप्त होता है डाक व्यवस्था। नेक्स्ट, दिल्ली के सुल्तानों में मुहम्मद बिन तुग़लक़ प्रथम सुल्तान था। क्या है? मोहम्मद बिन दिल्ली के सुल्तानों में मोहम्मद बिन तुग़लक़ प्रथम सुल्तान था जो हिंदुओं के त्योहारों मुख्यतः होली में भाग लेता था। ये पहला ऐसा सुल्तान था जो होली वगैरह भी मनाता था। उसने गैर तुर्कों और भारतीय मुसलमानों को भी सरकारी पदों पर नियुक्त किया। देखिए, ये गैर भारतीय हो या मुसल नन मुसलमान हो, भारतीय मुसलमान हो, सबको इसने, ठीक है, सरकारी पदों पर नियुक्त किया, जिसके कारण बर्नी ने उसकी कटु आलोचना की और ऐसे व्यक्तियों को छिछोरा, माली, जुहा, नाई, रसोईया आदि कहा। बीस मार्च बीस मार्च तेरह सौ इक्यावन को मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु हो गई। उसके निधन पर बदायूं ने लिखा है, सुल्तान को उसकी प्रजा से और प्रजा को अपने सुल्तान से मुक्ति मिल गई। बदायूनी ने क्या लिखा है कि सुल्तान को उसकी प्रजा से और प्रजा को अपने सुल्तान से मुक्ति मिल गई, क्योंकि जो ये फैसला लेता था ना, ये बहुत उल्टा पड़ता था, ठीक है। फिरोज शाह तुगलक ने सामान्य लोगों की भलाई के लिए कुछ उपकार के कार्य किए। नियुक्ति के लिए एक दफ्तर, रोजगार दफ्तर, मोहम्मद बिन तुगलक ने रोजगार दफ्तर भी, सॉरी, अब यहाँ से ना मोहम्मद बिन तुगलक का ख़त्म हो गया, फिरोज शाह तुगलक जिसको हम लोग एफ एस टी के नाम से जानते हैं, ये भलाई, इनका फैसला बहुत बहुत अच्छा था, ठीक है। ये लोगों के लिए बहुत अच्छा अच्छा काम किए हैं, जैसे फसल वगैरह का देखे हैं, पेड़ पौधा देखें, इरिगेशन सिस्टम को बढ़ाए हैं। वैसे तो हम लोग अभी पढ़ते हैं, देखते हैं। फिरोज शाह तुगलक के सामान्य लोगों की भलाई के लिए कुछ उपकार के कार्य किए हैं। नियुक्ति के लिए एक दफ्तर यानी रोजगार दफ्तर, सबसे पहले नियुक्ति के लिए रोजगार दफ्तर इसी ने खुलवाया था, तथा प्रत्येक मनुष्य के गुण एवं योग्यता की पूरी जांच, गुण एवं योग्यता की पूरी जांच पड़ताल के बाद यथासंभव अधिक से अधिक लोगों को नियुक्ति देकर उसने बेकारी यानी बेरोजगारी की समस्या को हल करने का प्रयास किया। सही बात है, आपके पास जो टैलेंट है आप उसका यूज करके उस उस एरिया में बहुत प्रॉफिट कर सकते हैं, है ना। जैसे मछली है वो तो पानी में ही तैर सकता है, ठीक है, वो पेड़ पे नहीं चढ़ेगा ना। तो इसीलिए जिसका टैलेंट जो है वो देख करके अगर नौकरी मिले तो बहुत अच्छा होगा, हमारा देश बहुत प्रगति करेगा। चलिए, फिरोज शाह तुगलक संतों एवं धार्मिक व्यक्तियों को जागीर एवं संपत्ति दान करता था। अलाउद्दीन खिलजी सबसे छीन लेता था और इसने क्या किया, दान दान देना स्टार्ट किया। उसने एक विभाग दीवाने खैरात, अब खैरात स्थापित किया जो गरीब मुसलमानों, अनाथ स्त्रियों एवं विधवाओं को आर्थिक सहायता देता था और निर्धन मुसलमान लड़कियों के विवाह की व्यवस्था करता था। राज्य के खर्च पर हज की व्यवस्था, हज की व्यवस्था करने वाला पहला भारतीय शासक फिरोज शाह तुगलक है। उसने दारुल सफ़ा नामक एक खैराती अस्पताल की स्थापना की। दारुल सफ़ा क्या है, खैराती अस्पताल की स्थापना की थी और उसमें कुशल हकीम रखे। फिरोज शाह तुगलक को दासों का बहुत शौक था, इसको दासों का बहुत शौक था। उसके दासों की संख्या संभवतः एक लाख अस्सी हजार तक पहुंच गई थी। उनकी देखभाल के लिए एक पृथक विभाग दीवाने बंदगान का गठन किया गया। सल्तनत काल में सर्व सर्वप्रथम फिरोज शाह तुगलक ने ही लोक निर्माण विभाग की स्थापना की थी। कहा जाता है कि फिरोज ने 300 नवीन नगरों का निर्माण कराया। उसके द्वारा बसाए नगरों में फतेहाबाद, हिसार, फिरोजपुर, जौनपुर, फिरोजाबाद आदि प्रमुख थे।
फरिश्ता के अनुसार फिरोज ने 40 मस्जिद, 30 विद्यालय, 20 महल, 100 सरायें, दो चालीस मस्जिद, 30 विद्यालय, 20 महल, 100 सरायें, 200 नगर, 100 अस्पताल, 5 मकबरे, 100 सार्वजनिक स्नानगृह, 10 स्तंभ और 150 पुलों का निर्माण करवाया। अपने बंगाल अभियान के दौरान उसने अपने बंगाल अभियान के दौरान उसने इकदला का नया नाम आज़ादपुर तथा पंडुआ का नया नाम फिरोजाबाद रखा। इकदला का नाम क्या रख दिया इसने? आज़ादपुर। उसने राज्य का मुख्य वास्तुकार यानी उसके राज्य का मुख्य वास्तुकार यानी आर्किटेक्ट मलिक गाजी सहना था। प्रत्येक भवन की योजना को उसके व्यय अनुमान के साथ दीवाने विजारत के सम्मुख रखा जाता था, तभी उस पर धन स्वीकार किया जा सकता था। फिरोज तुगलक का शासनकाल भारत में नहरों के सबसे बड़े जाल का फिरोज सबसे बड़ा नहरों का अभी भी जो नहर है वो उसका then ही है, सबसे बड़ा नहरों का जाल निर्माण करने के कारण प्रसिद्ध रहा। सिंचाई की सुविधा के लिए उसने पाँच बड़ी नहरों का निर्माण करवाया था। पाँच बड़ा नहर बनवाया था इसने ताकि आसानी से सिंचाई हो पाए। प्रथम नहर था 150 मील लंबी थी जो यमुना नदी का पानी हिसार तक ले जाती थी। दूसरी छियानवे मील लंबी थी जो सतलज से घग्गर नदी तक जाती थी। तीसरी सिरमौर की पहाड़िया से निकलकर हांसी तक जाती थी। चौथी घग्गर नदी से फिरोजाबाद तक जाती थी। पांचवी थी यमुना नदी से फिरोजाबाद तक जाती थी। फिरोज तुगलक ने सिंचाई और यात्रियों की सुविधा के लिए लगभग 150 कुएँ भी खुदवाए। फरिश्ता के अनुसार फिरोज ने सिंचाई की सुविधा के लिए विभिन्न स्थानों पर 50 बांधों और 30 झीलों अथवा जल को संग्रह करने के लिए तालाबों का निर्माण करवाया। बताइए, बाँध बंधवाया, झील बनाया, कुआँ। फिरोज तुगलक उलेमा वर्ग की स्वीकृति के पश्चात हक ए सर्व नामक सिंचाई कर लगाने वाला दिल्ली का प्रथम सुल्तान बना। जब सिंचाई का बना रहा है तो लेगा ही ना टैक्स। उन किसानों को जो सिंचाई के लिए शाही नहरों का पानी प्रयोग में लाते थे, अपनी पैदावार का एक बटा दस भाग अतिरिक्त कर के रूप में देना पड़ता था। फिरोज तुगलक द्वारा ब्राह्मणों पर भी जजिया लगाया गया। जजिया एक होता है टैक्स, नॉन रिलीजियस टैक्स। उल्लेखनीय है कि उस समय तब ब्राह्मण इस कर से मुक्त रखे गए थे। फिरोज शाह तुगलक ने बागवानी में भी, देखो बागवानी में भी अपनी अभिरुचि के कारण दिल्ली के निकट 1200 नए फलों के बाग लगाए। उसने अपने बागों में फलों की गुणवत्ता सुधार के लिए भी उपाय किए थे। फिरोज शाह तुगलक द्वारा अशोक के दो स्तंभों को मेरठ एवं टोपरा, अब हरियाणा के यमुनानगर जिले में से दिल्ली लाया गया। दिल्ली में जो अभी कुतुब मीनार के पास आपको मिलेगा ना, वो वही है अशोक का स्तंभ। टोपरा वाले स्तंभ को महल तथा फिरोजाबाद की मस्जिद के निकट पुनः स्थापित कराया गया। मेरठ वाले स्तंभ को दिल्ली के वर्तमान बारह हिंदू राव अस्पताल के निकट एक टीले के कस्बे शिकार या आखेट स्थान के पास पुनः स्थापित कराया गया। दिल्ली के सुल्तान फिरोज शाह तुगलक ने इस उद्देश्य से एक अनुवाद विभाग की स्थापना की थी कि उससे हिंदू एवं मुसलमान दोनों संप्रदायों दोनों संप्रदायों के लोगों में एक दूसरे के विचारों की समझ बेहतर हो सके। उसने कुछ संस्कृत ग्रंथों का फारसी में अनुवाद भी कराया था। नासिरुद्दीन महमूद शाह, अब एफ एस टी का खत्म हो गया कहानी, अब नासिरुद्दीन महमूद शाह ये जो है तुग़लक़ वंश के अंतिम शासक थे। इसके शासनकाल में ख्वाजा ख्वाजा जहां ने जौनपुर के स्वतंत्र राज्य की स्थापना की। पंजाब का सूबेदार खिज्र खां स्वतंत्र होकर दिल्ली को प्राप्त करने के लिए प्रयत्न करने लगा। फिरोज के एक अन्य पुत्र नुसरत शाह ने नासिरुद्दीन को चुनौती दी थी। फलस्वरूप तुग़लक़ वंश दो भागों में विभाजित हो गया और दोनों शासकों ने एक ही साथ दिल्ली के छोटे से राज्यों पर शासन किया। नासिरुद्दीन दिल्ली में रहा और नुसरत शाह फिरोजाबाद में। नासिरुद्दीन महमूद शाह के शासनकाल में मध्य एशिया के महान मंगोल सेनानायक तैमूर ने भारत पर आक्रमण किया। एक बार अभी क्वेश्चन पूछा गया था तैमूर के बारे में, तो तैमूर ने किसके समय में? नसीरुद्दीन महमूद शाह के शासनकाल में तैमूर ने भारत पर आक्रमण किया था। यह कथन इसी शासक के लिए प्रचलित था। शाहजहां की सल्तनत दिल्ली से पालम तक फैली हुई है। शाहजहां की सल्तनत दिल्ली से पालम तक फैली हुई है। ये किसके लिए है? नासिरुद्दीन शाह के लिए। तैमूर के आक्रमण तेरह सौ अंठानवे ने दिल्ली सल्तनत एवं तुग़लक़ वंश दोनों को ही नष्ट कर दिया। दिल्ली सल्तनत भी खत्म, तुग़लक़ वंश भी खत्म। चौदह सौ बारह ईस्वी में नासिरुद्दीन महमूद शाह की मृत्यु के साथ ही मुगल तुग़लक़ वंश का अंत हो गया। चौदह सौ तेरह ईस्वी में सरदारों ने दौलत खां को दिल्ली का सुल्तान चुना, परंतु उसे खिज्र खां ने पराजित कर दिया। वह तैमूर द्वारा नियुक्त लाहौर का सूबेदार था। तैमूर के आक्रमण के बाद चौदह सौ चौदह ईस्वी में उसने दिल्ली पर अधिकार कर एक नए वंश यानी कि सैयद वंश का नींव डाला। अब नेक्स्ट में हम लोग पढ़ेंगे सैयद वंश के बारे में।